शक्रवाती तुफान अमफान ने ओडिशा और पश्चिम बंगाल में मचाई तबाही पश्चिम बंगाल में 72 लोगों की गई जान परधान मंदरी नरेंदर मोधी बोले रखी जा रही है पूरी नजर हर संभो मदद का हो रहा है प्रयास 25 मई से शुरू होने जा रही घरेलों उडानों के लिए जारी होई गाइडलाइन्स यात्रियों के लिए फेस मास्क सैनेटाइजर की बोतल साथ रखना जरूरी खाना नहीं देंगी एरलाइन्स 90 से 120 मिनट के बीच यात्रा के लिए नियूंतम किराया 35 रुपाई अधिकतम कि करा सकेंगे रेलवे की टिकेट रेल मंत्री प्यूश गोयल बोले दो से तीन दिन में स्टेशनों पर टिकेट काउंटर पर भी शुरू होगी टिकेट बुकिंग ग्री मंत्राले ने एक बार फिर से राजियों केंदर शासित प्रदेशों को लोगडाउन का पालन कराने को लेकर कड़े कदम उठाने के निर्देश दिये ग्रह मंत्राले ने कहा राजियों को रात की कर्फ्यू या गैर जरूरी गतिविधियों को शाम 7 बजे से सुबह 7 बजे के बीच सुनिश्चित करनी चाहिए साथ ही राजिया कंटेन्मेंट जोन को सही तरीकी से तै करें देश में एक लाग 12,369 हुई कोरोना मरीजों की संख्या 63,624 कोरोना के एक्टिव मामले अब तक 45,300 कोरोना मरीज ठीक हुए पंजाब में आज कोरोना वाइरस के 25 नए मरीज हुए ठीक प्रदेश में अब कोरोना के एक्टिव केस 170 पंजाब में शराब पर सियासत गर्माई शिरुमणी अकाली दल ने अवैध शराब कारोबार के मुद्दे पर पंजाब सरकार को घेरा कहा मुख्या मंत्री बताएं कौन-कौन से कॉंग्रेस के नेथा शराब कारोबार में शामिल, पंजाब कॉंग्रेस के अध्यक्ष सुनील जाखड का पलटवार, बोले प्रदेश में अवैद शराब का रास्ता शिरुमणी अकाली दल की देन। कुरूना के एक्टिव केस बढ़कर हुए तिरासी। चंडिगड में कुरूना इसके इमरीजों की संख्या बढ़कर हुई दोसो अठरा।